Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. देखिए, केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से जो है एक नोटिस जारी हुआ है 27/3/2023, यानी आज की news है। तो जिन बच्चों ने केवी का एग्ज़ाम दिया है और मार्क्स भी आप लोगों को पता है कि आप लोगों के कितने आ रहे हैं, ठीक है, और जिनका रिजल्ट आउट हो चुका है उनको धीरे-धीरे करके जो है वो अब inerterview के लिए बुलाया जाएगा। तो आज के इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले ये देखेंगे कि inerterview की डेट जो है वो किसकी आ गई है। केंद्रीय विद्यालय संगठन will be conducting interview for the post of assistant commissioner to be filled through direct recruitment in KVS from 10 April to 13 April and from 17 April to 20 April. तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल आगे है inerterview की डेट और किस पोस्ट के लिए, असिस्टेंट कमिश्नर की जो पोस्ट है उसकी जो है inerterview की डेट आ चुकी है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि आप लोगों ने पीआरटी, पीजीटी और टीजीटी का एग्ज़ाम दिया है केवी में, तो अब जो है आप लोगों के भी जो है आप लोग तैयार रहें, inerterview की डेट जो है वो धीरे-धीरे जो है आने लगेगी। सबसे पहले एग्ज़ाम हुआ था असिस्टेंट कमिश्नर का और प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल का, उसके बाद जो है वो पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी का एग्ज़ाम हुआ। तो ये समझिए लाइन बाय लाइन जो है वो अब inerterview की डेट आना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर इस नोटिस से ये पता लगता है कि कम से कम जो है अब इनको 13 या 14 दिन का जो है वो टाइम मिल रहा है और inerterview के लिए। और यहाँ पर जो, अ, यहाँ पर 52 या 53 लगभग जो है वो पोस्ट थी और 3 गुना से भी ज़्यादा जो है वो बच्चों को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है inerterview के लिए, ठीक है। और सभी बच्चे जो है वो अपना नाम भी देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में, अ, ये चीज़ मैं आप लोगों को दिखा दूंगी कि कितने बच्चों को जो है इन्होंने इनवाइट किया है और क्या-क्या उसमें जो है वो लिखा हुआ है, ठीक है। तो मार्क्स के बेसिस पर जो है बुलाया गया है, शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, यानी 3 गुना से ज़्यादा बच्चों को बुलाया ही जाएगा। तो यदि आप उसमें आते हैं तो आप लोग जो हैं वो अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो inerterview की, और ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी बच्चों के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट news है जिसने भी केवी का एग्ज़ाम दिया है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को, अ, जो लिस्ट है वो भी दिखा दूंगी कि कितने बच्चों को और किस तरीके से ये लोग जो हैं वो बुलाते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.